हेलो गाइस, आ चुके हैं science with Suraj चैनल के साथ। इस वीडियो में हम One Shot Revision लेके आ रहे हैं our environment चैप्टर की। पहले हमने कुछ चैप्टर्स की One Shot Revision डाल चुके हैं, आप चेक कर सकते हैं हमारे प्लेलिस्ट और आई बटन में। तो अब हम इस चैप्टर में our environment जो कि बायोलॉजी का चैप्टर है उसकी बात करेंगे। सबसे पहले तो इस चैप्टर में our environment में हम One Shot Revision plus previous year questions की भी बात करेंगे। One Shot Revision में अगर हम देखें तो सबसे पहले Environment का मतलब क्या होता है। Environment का मतलब होता है जितने भी बायोटिक प्लस एबायोटिक एलिमेंट्स होते हैं उनको हम Environment बोलते हैं। सिंपल सी चीज। अब इसी के बाद एक चीज और आती है इकोसिस्टम। तो इकोसिस्टम क्या होता है, और इंपॉर्टेंट भी यही है। तो इकोसिस्टम हम उसे बोलते हैं कि जहां पर जो बायोटिक एलिमेंट्स है और जो एबायोटिक एलिमेंट्स है, लिविंग और नॉन लिविंग, साथ में इंटरेक्शन करते हैं। क्या करते हैं? इंटरेक्शन। एंड ये भी दो होते हैं, एक आर्टिफिशियल होता है और एक नेचुरल होता है। नेचुरल इकोसिस्टम मतलब जैसे जंगल हो गए, पेड़ पौधे हो गए, उनको हम नेचुरल इकोसिस्टम बोलते हैं। वही आर्टिफिशियल मतलब ह्यूमन के बनाए हुए पार्क्स हो गए, लेक्स हो गए, अगर ह्यूमंस ने बनाए, आर्टिफिशियल चीजें जितने भी होती है वो ह्यूमन को मैनमेड या आर्टिफिशियल इकोसिस्टम के तहत बोलते हैं। अब तीन कंपोनेंट्स हैं इकोसिस्टम के, कंपोनेंट्स ऑफ इकोसिस्टम। तो उन तीन, तीन हैं। सबसे पहला है प्रोड्यूसर, फिर consumer and last but not the least decomposers. Producers वो लोग होते हैं जो खाने को प्रोड्यूस करते हैं, like plants, and they are also called as autotrophic mode of nutrition, क्योंकि हम ये ऑटोट्रॉप्स कहलाते हैं प्लांट्स। कंज्यूमर्स जो उसे कंज्यूम करते हैं, जैसे हम ह्यूमंस। कंज्यूमर में भी तीन आते हैं, हर्बीवोरस, कार्निवोरस, ओमनीवोरस। आपको पता ही है हर्बीवोरस मतलब जो प्लांट्स खाते हैं, कार्निवोरस मतलब जो एनिमल्स को खाते हैं, ओमनीवोरस मतलब जो दोनों को खाते हैं। ह्यूमन ओमनीवोरस में आता है। डीकम्पोजर्स वो होते हैं जैसे एल्गी, फंगस, जो डेड और डिकेइंग मैटर को डीकम्पोज करते हैं। और कहां डीकम्पोज करते हैं? सॉइल के अंदर, जिससे सॉइल की फर्टिलिटी इंक्रीज होती है। और हाँ, एक क्वेश्चन और आता है कि डीकम्पोजर्स का रोल क्या है, तो ये आपको पता होना चाहिए डीकम्पोजर्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इकोसिस्टम के अंदर। तो ये इंपॉर्टेंट चीज इकोसिस्टम के तीन कंपोनेंट्स। अब प्रोड्यूसर, कंज्यूमर और डीकम्पोजर्स, इन तीनों की मदद से हम एक चीज डिराइव करते हैं मेनली प्रोड्यूसर्स और कंज्यूमर्स को लेकर, जिसे हम बोलते हैं food chain. Food chain क्या होता है? Food chain एक ऐसी चेन होती है जो सीक्वेंशियल ऑर्डर में होती है, जिसमें जो एनर्जी लेवल है वो धीरे-धीरे डिक्रीज होता है। या ऐसा भी लिख सकते हैं कि food chain is a sequence of animals where one animal is eaten by another animal. Simple. इसका एक एग्जांपल लेते हैं सिंपल सा, जैसे ग्रास है, ग्रास को खाएगा ग्रासहॉपर, ग्रासहॉपर को खाएगा फ्रॉग, फ्रॉग को खाएगा स्नेक, स्नेक को खाएगा हॉक। सिंपल। ग्रास जो कि हमारा क्या है, प्रोड्यूसर, ग्रासहॉपर हमारा क्या है, कंज्यूमर, और टू बी मोर पर्टिकुलरली इसको हम बोलेंगे primary consumer, frog secondary consumer, snake tertiary consumer and last hawk final consumer. और इसको हम फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल बोलते हैं, इसको सेकंड ट्रॉपिक लेवल बोलते हैं, इसको थर्ड, इसको फोर्थ, इसको फिफ्थ। सिंपल सी चीज। और हाँ, एक क्वेश्चन इसमें मैंने देखा था कि नेम द एनिमल या name the trophic level which is herbivorous. तो हर्बीवोरस होते हैं प्राइमरी कंज्यूमर, क्योंकि वो सिर्फ ग्रास को खा रहे हैं। तो ये होती है एक सीक्वेंशियल food chain. अब इसी के अंदर एक और आती है 10% लॉ, जो कि one of the important concept है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। 10% लॉ के अकॉर्डिंग जो एनर्जी एक एनिमल दूसरे एनिमल से लेता है वो सिर्फ 10% ही लेता है। कितनी लेता है? 10% ही लेता है। और दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि एक food chain के अंदर मैक्स टू मैक्स 5 ट्रॉपिक लेवल्स हो सकती है, इससे ज्यादा नहीं हो सकती। हॉक के बाद और कोई नहीं आ सकता। उसका रीजन 10% लॉ ही है। समझिए कैसे। मानते हैं कि जो ग्रास है, अब ग्रास को भी एनर्जी मिलेगी, कहां से मिलेगी? सनलाइट से। तो मान लेते हैं कि ग्रास को 10,000 जूल्स ऑफ एनर्जी मिली। अब ग्रास हॉपर ने ग्रास को खाया तो उसका सिर्फ उसको 10% मिल रहा है, तो हम बोलेंगे उसको कितना मिलेगा? 1000 जूल। फिर अब जो फ्रॉग दादा है, फ्रॉग किसको खा रहा है? ग्रास हॉपर को, तो उसको 1000 का 10% 100 जूल मिलेगा। स्नेक फ्रॉग को खा रहा है तो उसको 10 जूल, 10% के अकॉर्डिंग। हॉक स्नेक को खा रहा है तो उसको 1 जूल। और आप एक चीज देख रहे हैं, अगर हॉक को भी कोई खाता है, फॉर एग्जाम्पल हॉक को भी कोई खाता है, तो उसको 1 जूल का भी 10% मतलब 0.1 जूल मिलेगा। तो इस कारण से हम बोलते हैं कि food chain के अंदर 5 ट्रॉपिक लेवल से ज्यादा नहीं हो सकती, ये इसका रीजन रहता है। और आप ये देखिए, ट्रॉपिक लेवल जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं वैसे वैसे एनर्जी कंजम्पशन लो होते जा रहा है। इसलिए जैसे जो लॉयन होता है उसका पेट जल्दी नहीं भरता है, क्यों? क्योंकि उसको एनर्जी बहुत कम मिलती है, वो इसलिए थोड़े बड़े जानवर, थोड़े ज्यादा जानवर खाने के चांसेस करते हैं। तो ये होता है 10% लॉ, इंपॉर्टेंट है। और हाँ, 10% लॉ के अकॉर्डिंग एक और चीज, जैसे दस हजार में से हजार तो, अ, ग्रास हॉपर ने खा ली, बाकी बची यहाँ नौ हजार, यहाँ दस हजार में से सौ, नौ सौ, यहाँ नब्बे और यहाँ नौ। ये जो चारों ही एनर्जी है ये कहाँ चले जाती है? ये चले जाती है Environment के अंदर। इसे कौन यूटिलाइज कर लेता है? हमारे Environment. तो 90% of the energy is stored in the form of environment. Simple, ये होता है food chain का पूरा का पूरा सिस्टम। इसके बाद इसी में आता है एक food web. वेब का मतलब होता है जाल। जब बहुत सारी food chain साथ में आ जाती है तो हम उसे बोलते हैं food web. सिंपल सा एक एग्जांपल आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, जहां पर आपके एनसीईआरटी का एग्जांपल है। बहुत सारी food chain है जिसको हमने मिक्स कर दिया तो उसको food chain, food web बोलते हैं। तो interlinking of many food chains to form a single web is called food web. और इसमें याद रखना अल्टीमेट कंज्यूमर या फाइनल कंज्यूमर मोस्टली लॉयन होता है, क्योंकि लॉयन है शेर, किंग है राजा। ठीक, चल अब इसके बाद अगर हम आगे बढ़े तो इस चैप्टर में एक चीज और बचती है, फिर तो चैप्टर भी छोटा सा ही है। चल इसमें एक चीज और बचती है जो कि है biodegradable and non biodegradable waste. Simple सा टॉपिक है, दो एक, अ, कभी कभार ये तीन नंबर है पूछ लेता है। बायोडिग्रेडेबल वो वेस्ट होता है जो डीकम्पोजर्स आसानी से डीकम्पोज कर देते हैं स्मॉलर मटेरियल में, जैसे वेट फूड या जिसको हम गीला कचरा बोलते हैं, अ, वेजिटेबल्स, प्लांट्स, ये जो होता है ये डीकम्पोज हो जाता है आराम से, जिसको हम बायोडिग्रेडेबल वेस्ट बोलते हैं। Non biodegradable waste which are not decomposed, जिसको आप डीकम्पोज नहीं कर सकते सॉइल के अंदर, जैसे प्लास्टिक, कैंस, मेटल्स, इनको हम क्या कर सकते हैं, रिसाइकल जरूर कर सकते हैं, बट इन्हें डीकम्पोज नहीं किया जाता है। सिंपल, ये भी एक कॉन्सेप्ट था जो मैंने आपको बता दिया। और हाँ बच्चों, चलो जब आएगा तभी बता दूंगा मैं, क्योंकि उसमें एक क्वेश्चन आता है कि आप कैसे वेस्ट को सही करते हैं, तीन trash, red dustbin, blue dustbin, yellow dustbin, तो वो तो सिंपल ही है। लास्ट को उसमें आता है ओजोन लेयर। ओजोन लेयर के बारे में ब-, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीबीएसई में आया हुआ है। ओजोन लेयर जिसको हम ओ थ्री मॉलिक्यूल बोलते हैं, एक ऐसी लेयर है जो हमें सन की यूवी रेस से, सन की यूवी रेस से प्रोटेक्ट करती है। ये लेयर एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है। दूसरी चीज, ये जो यूवी रेज है ये कॉज करती है स्किन कैंसर, इस कारण से हमें इससे बचना पड़ता है जो हमें ओजोन लेयर करती है। बट धीरे धीरे ये ओजोन लेयर डिप्लीट होते जा रही है, खत्म होते जा रही है। किसकी वजह से? सी एफ सी एस, जिसको हम बोलते हैं क्लोरो फ्लोरो कार्बन्स, जो किसमें रहता है, जो रहता है आपका एसी, रेफ्रिजरेटर्स, इन सब चीजों में जो, अ, क्लोरोफ्लोरोकार्बन रहते हैं उसकी वजह से ओजोन लेयर डिप्लीट होते जा रही है। ये ओजोन लेयर का फंडा आई थिंक सिंपल सा क्लियर हो गया होगा। अब हमने चैप्टर रिवाइज कर लिया है, अब हम देखते हैं कि इसके प्रीवियस ईयर Questions और ओसवाल के Questions कैसे आए हैं। चलिए अब बढ़ते हैं जरा Questions की तरफ। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा, यहां पर मैं आपको डायग्राम भी बना देता हूं ताकि हमें सिंपल दिखे। वहां पे दिया हुआ है ग्रीन प्लांट्स, एक एनर्जी अप लिखा है यूं, फिर ये लिखा है बी, फिर यहां लिखा है डियर जो कि हर्बीवोरस लिखा है उन्होंने, टाइगर, यहां पे गया सी, यहां पे गया ई, एंड टाइगर से गया है डी। देखते हैं क्या पूछ रहा है भैया question. In the following food chain vertically arrows indicate the energy loss to the environment. ध्यान से समझेंगे, loss to the environment, vertical मतलब ये B और D, and horizontal arrows indicate the energy transferred to the next trophic level. तो ये, ये तो एनर्जी लॉस है ACE सॉरी, एंड बी और डी आपका, अ, नेक्स्ट ट्रॉपिक लेवल को जा रहा है। Which of these vertical arrows ACE, ACE will and which one of the horizontal arrows B and D will have more energy transfer, give reason. भैया ज्यादा एनर्जी ट्रांसफर कौन करेगा? सबसे पहले अगर A, C और E में बात करें वर्टिकल एरोस, तो सबसे ज्यादा A करेगा। रीजन, क्योंकि A क्या है? प्रोड्यूसर, तो प्रोड्यूसर के पास एनर्जी ज्यादा रहती है एंड वो एनर्जी जब 10% लॉ के अकॉर्डिंग जाता है, तो मानो अगर ये 1000 जूल है और ये जा रहा है आपका 100 जूल, हाँ, फिर ये जा रहा है आपका 10 जूल, तो अब ये सबसे ज्यादा एनर्जी ट्रांसफर कर रहे हैं नौ, अ, 900। तो क्या होता है जब भी एनर्जी ट्रांसफर होती है Environment में, तो according to 10% rule producer will transfer, producer और grass will transfer more energy to the environment. अब अगर बी और डी में बात करें कि ज्यादा एनर्जी किसके ट्रांसफर होगी, आप खुद बताइए, क्या टाइगर को ज्यादा मिलेगी? नहीं सर, वो तो बॉटम पे, उससे तो कम मिलेगी। डियर को सबसे ज्यादा मिलेगी आफ्टर दी ग्रीन, तो ग्रीन प्लांट्स और जो डियर है उसका आंसर हो जाएगा बी। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं अपन क्या कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन अपन से। Let the amount of energy at the fourth trophic level of the given food, food chain is 5 kilojoule. What will be the channel available at producer level? Why do producer always occupy the first trophic level on every food chain? पहले इसका आंसर दे देते हैं कि हमेशा प्रोड्यूसर फर्स्ट पे ही क्यों रहते हैं। भैया इसका सिंपल सा आंसर है, because producers are the one which produces the foods, also called as autotrophs. Without them no food supply will be supplied to next trophic level. Producer नहीं होंगे तो कोई भी जो फूड है वो ट्रांसफर नहीं होगा। अब रही बात फर्स्ट क्वेश्चन की, तो अगर हम देखें क्या है भैया ग्रास हॉपर, अच्छा ग्रास, फिर ग्रास हॉपर, चलो, उसने बोला था कि फोर्थ ट्रॉपिक लेवल पे 5 किलो जूल है। Fourth, first, second, third, fourth, मतलब स्नेक चाचा को 5 किलो जूल मिल रहा है, तो फ्रॉग को कितना मिलेगा? 50, ग्रास हॉपर को 500, ग्रास को 5000। आप पहले नीचे आ रहे थे, अब ऊपर चले जाओ भैया। प-, 5 का 10%, 50, 50, 500, 5000। सिंपल तो था, कोई नई चीज तो थी नहीं। चल नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अगर हम बढ़े, एक बार ये देख लीजिए। Management of waste is a very important for today's society. The generation of waste is getting, uh, double day by day as the population increasing. Moreover, the increase in waste is affecting lives of people. Differentiate between biodegradable and non-biodegradable with the help of example. Biodegradable waste is those waste which are decomposed easily by the decomposers like vegetables, fruits, plants, etc. Non-biodegradable waste is the waste which cannot be decomposed by the decomposers like plastic, cans, metals, etc. Simple. List two changes in habit of people must adopt to dispose non-biodegradable waste for saving the environment. क्या ऐसी दो हैबिट्स है जो लोग करेंगे? सबसे पहले कि सेपरेट बॉक्सेस में वेस्ट, वेस्ट डालिए। ग्रीन, ग्रीन जो ब-, अ, वो रहता है, डस्टबिन रहता है, वो गीले कचरे के लिए, सूखे कचरे के लिए, येलो के लिए, रेड रहता है ट्रैश के लिए, हॉस्पिटलाइज्ड वेस्ट को अलग रखिए। दूसरी चीज, जितना हो सके नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को रिसाइकल, रिड्यूस और रीयूज करिए। सिंपल सी चीज। और हाँ बच्चों, जैसे ये अभी क्वेश्चन आया ना बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल वाला, आपको ऐसा एक क्वेश्चन देखने को मिल रहा है और ये खुशी की बात है। रीजन, 3 नंबर आपको फोकट के मिल रहे हैं। आपकी जनरल नॉलेज इतनी है कि लोगों को क्या हैबिट्स में चेंज करना चाहिए वेस्ट से रिलेटेड, एनवायरनमेंट को बचाने से रिलेटेड, तो वो आप लिख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। ओहो, in a biology class teacher taught students about the energy flow by drawing food chain. In the following food chain, plants provide 5000 joule energy to grasshopper. ठीक है भैया। How much energy will be available to owl from snakes? Can the organism be removed? Simple है, वैसे तो आपको ही करना चाहिए। चलो बना लेते हैं अपन इसको। क्या कह रहा है भैया? पहले है प्लांट, फिर ग्रासहोपर, बर्ड, स्नेक, आउल। तो पहले बोल रहा है कि प्लांट्स ने 5000 जूल एनर्जी किसको दी? ग्रास हॉपर को, मतलब ग्रास हॉपर को 5000 मिली है, तो इनकी प्लांट्स की होगी 50,000। बर्ड को मिलेगी 500, स्नेक को मिलेगी 50, आउल को मिलेगी 5। सिंपल सा तो है, कोई नई चीज तो मैं कह ही नहीं रहा हूं, 10% रूल ही लगा रहे हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए, ये मैं बनाऊंगा नहीं, समझ जाइए। वो लिखा है ट्री, इंसेक्ट्स, ट्री श्रीव्स और owl. Describe the flow of energy if tree provides 1500 calorie of energy to insects. Tree ने इंसेक्ट्स को 1500 दी, तो ट्री शावर्स को, सॉरी, ट्री ने इंसेक्ट्स को 1500 दी, तो इंसेक्ट्स ट्री शीव्स को कितना देंगे? 150, एंड ट्री शीव्स आउल को देंगे 15 जूल। सिंपल सा, कोई नई चीज तो है ही नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Shilpa studied the flow of energy at different trophic levels. Based on the study, what does flowchart depict? Food chain cannot have more than 4 trophic levels. सीधी सी बात है, क्यों नहीं हो सकती four than, more than 4 trophic levels? क्योंकि जैसे जैसे हम एनर्जी कंजम्पशन लेते हैं तो according to the 10% law the energy consumption is reduced as animals increase और as trophic levels increase. So the last consumer will get least amount of energy. In the given figure, 3 trophic levels are there. What does X, Y, Z similar? देखो भैया, प्रोड्यूसर के ऊपर X primary consumer, secondary consumer के ऊपर टर्शरी कंज्यूमर या फाइनल कंज्यूमर, सिंपल सी चीज है। तो ये हमारे our environment का one shot revision plus previous year questions हमने कंप्लीट कर लिए। नेक्स्ट वीडियो में हम एक और One Shot Revision लेके आएंगे। Thank you for watching this video. Radhe Radhe.